मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं fresh water fish culture paper one का chapter number five, principles of fish culture in India. तो ये जो चैप्टर है ये लास्ट चैप्टर है हमारे पेपर वन का, fresh water fish culture paper one का ये लास्ट चैप्टर है। तो स्टार्ट करते हैं chapter number five, principles of fish culture in India. इस चैप्टर में हमको चार टॉपिक पढ़ने थे, बट इसमें से दो जो टॉपिक है वो डिलीट कर दिए गए हैं, इसीलिए हमको general principle of fish culture, its scope and importance ये हमें पढ़ना है, और fish culture practice in India, ये दो टॉपिक हमें इस चैप्टर में पढ़ने हैं। और construction and layout of an ideal fish farm and pond productivity and sewage fed fisheries, तो ये दोनों जो टॉपिक है ये रिड्यूस कर दिए गए हैं सिलेबस से, इसीलिए हम जो दो फर्स्ट जो दो टॉपिक है वही हम पढ़ेंगे। तो इस स्लाइड में आज हम लोग फर्स्ट टॉपिक जो है general principle of fish culture, its scope and importance के बारे में पढ़ेंगे। और जो हमारी नेक्स्ट स्लाइड होंगी उसमें हम लोग fish culture practices in India, तो उसके बारे में पढ़ेंगे कि कैसे कैसे डिफरेंट कल्चर इंडिया में प्रैक्टिस किए जाते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। General principles of fish culture, its scope and importance. Fish culture is one of the important activity of fishery. Fishery में fish culture करना एक सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट एक्टिविटी है। It involves culture of fish and then capture of marketable size of fish. जिनमें, जिसमें क्या होता है, fish culture में क्या होता है, उसमें हम कल्चर करते हैं फिश का, मीन्स उनका पालन करते हैं, उसके बाद उनको कैप्चर किया जाता है, ठीक है, कैच की जाती है फिशेस जब वो मार्केटेबल साइज़ एक्वायर कर लेती है। जब फ़िश अडल्ट हो जाती है, अच्छी तरीके से साइज़ उसका प्रॉपर हो जाता है, तो हम क्या करते हैं, फिशेस को कैच करते हैं, जिसे ही हम कैप्चर कहते हैं। तो ये जो दो प्रोसेस है वो इम्पोर्टेंट प्रोसेस है fish culture के। In the culture, in the culture activity fish seed has to be sown, nurse, reared and then harvested. तो कल्चर में क्या किया जाता है, सबसे पहले फिश सीड सोन मीन्स उसमें पानी में इंट्रोड्यूस की जाती है, उसके बाद उनको अच्छे से नर्स किया जाता है, उनकी देखभाल की जाती है, उसके बाद उनका रियरिंग किया जाता है, उनको सब खान, खाना पीना अच्छे से देना, उनको अच्छे से बड़ा करते हैं एंड then harvested, और उसके बाद उनको हार्वेस्ट किया जाता है। यहाँ पे हार्वेस्ट का मीनिंग क्या है, जब क्रॉप हमारा जो फिश है जैसे एग्रीकल्चर में होता है, जो क्रॉप जब पूरी तरीके से राइप हो जाता है, पक जाता है, तब क्या करते हैं, क्रॉप हार्वेस्ट किया जाता है। वैसे ही जब फिशेज पूरी तरीके से मार्केटेबल साइज़ एक्वायर कर लेती हैं, उसके बाद हम लोग फिशेज को कैच करते हैं, जिसको हार्वेस्टिंग भी कहा जाता है। All over the world fish production is obtained from capture fishery, but the resources are very limited and therefore it is difficult to increase fish production from these resources. This may be due to increase in cost of cra-, craft and fuel, destruction of fishing area and po-, pollution of water resources, overfishing etcetera. तो पूरे वर्ल्ड में अगर देखा जाए तो जो फिश प्रोडक्शन मिलता है, जो प्रोडक्शन ऑब्टेन होता है फ्रॉम कैप्चर फिशरी, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, कैप्चर करते हैं फिशेस को, तो उससे हमको फिश प्रोडक्शन मिलता है। बट ये जो सारे रिसोर्सेस है वो क्या हो रहे हैं, दिन ब दिन <clears throat> कम होते जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि, अ, because of increase of cost of craft, craft के जो प्राइस है उसमें इंक्रीज़ होना, destruction of fishing area, fishing area का डिस्ट्रक्ट होना, उसके बाद पॉल्यूशन ऑफ वाटर रिसोर्सेज, जो वाटर बॉडीज़ है अलग-अलग उसमें पॉल्यूशन होना, उसके वजह से भी जो फिश प्रोडक्शन है उस पर असर पड़ता है। ओवर फिशिंग, अगर बहुत ज़्यादा अमाउंट में ओवर फिशिंग फिश कैच की जा रही है, मीन्स वहाँ पे मार्केटेबल साइज़ हो की भी फिशेस और उसके साथ साथ छोटी जो फिशेस है उनको भी अगर क-, कैच किया जा रहा है तो ऐसे एरिया पे क्या होता है, प्रोडक्शन कम हो जाता है। Therefore it has become essential to take an activity of culture fishery on large scale. तो इसलिए क्या ज़रूरी है कि fish culture करना बहुत ज़रूरी है, वो भी बड़े पैमाने पर हमें fish culture करना ज़रूरी है, ताकि ये जो, अ, रिसोर्स है हमारा फिश, फिश का प्रोडक्शन है वो कम ना हो। This activity can be increased by improving the various aspect of culture which are presently being used. तो ये एक्टिविटी, अ, इंक्रीज हो रही है by improving the various aspect of culture. तो अलग-अलग मेथड से कल्चर किया जाता है फिश का। हमने देखे हैं हैचरीज अलग-अलग बनाए जाते हैं, हापास बनाए जाते हैं, और फिश की रियरिंग के लिए जो छोटे स्पॉन होते हैं उनके लिए अलग टैंक बनाए जाते हैं। उसके बाद जब फ्राई स्टेज में फ़िश होती है उसके लिए अलग, अ, पॉन्ड बनाए जाते हैं। उसके बाद जब वो फ्राई से फिंगरलिंग में की स्टेज पे आती है तब उनके लिए अलग, अ, से पॉन्ड बनाए जाते हैं। तो इस तरीके से अच्छी तरीके से अच्छे, अ, कल्चर करने के नए नए तरीके ढूंढ के जो fish culture है वो किया जाता है, जिससे क्या होता है, इम्प्रूव होता है, ठीक है, प्रोडक्शन इम्प्रूव होता है। और जो प्रेजेंटली यूज़ किए जा रहे हैं नए नए कल्चर टेक्निक्स और हैचरीज, नई नई चाइनीज़ हैचरी है, उसके बाद हापाज है, उसके बाद कल्चर पेन कल्चर है, बहुत सारे ऐसे केज कल्चर है, ठीक है। तो ये सब अलग-अलग नए नए टेक्नोलॉजी यूज़ करके फ़िश प्रोडक्शन बढ़ाया जा रहा है। At the same time fish production can be increase by bringing unused and derelicted area under culture as well as by developing new area for culture. तो सेम टाइम पे क्या हो रहा है, फिश प्रोडक्शन कैसे इंक्रीज़ किया जा रहा है, जो अनयूज्ड वाटर है, अनयूज्ड एरिया है, वहाँ पे भी कल्चर किया जा रहा है और नए एरियाज़ भी डेवलप किए जा रहे हैं कल्चर करने के लिए कि पॉन्ड बनाए जा रहे हैं, आर्टिफिशियल पॉन्ड्स बनाते हैं, तो आर्टिफिशियल पॉन्ड बना के वहाँ पे भी कल्चर किया जा रहा है। तो देखो क्या बढ़ रहा है यहाँ पे, एरिया बढ़ रहा है, हम लोग कल्चर कर रहे हैं उसके लिए हम लोग और एरिया उसमें ऐड करते जा रहे हैं, तो फिशरी प्रोडक्शन हाई हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। अभी है principles of fish culture. Basic principle of fish culture are of two type. तो प्रिंसिपल्स कौन से कौन से हैं, दो टाइप के हैं। सिलेक्शन ऑफ सूटेबल साइट, तो जब हम कल्चर करना चाहते हैं तब हमको क्या करना पड़ता है, सबसे पहले साइट सिलेक्शन करना होता है। उसके बाद है selection of suitable fish, means हम जब कल्चर करेंगे तो हमको पहले ये सोचना पड़ेगा कि फ़िश यहाँ पे हम कौन सी कल्चर कर सकते हैं, कौन से फ़िश को मिनिमम, मतलब मिनिमम रिसोर्सेज में उसको हम लोग अच्छे से कल्चर कर सकते हैं। तो सूटेबल फ़िश को सिलेक्ट करना एक, आ, मतलब एक काम है। उसके पहले हमें सूटेबल साइट सिलेक्ट करनी होती है। तो सबसे पहले पढ़ते हैं suitable site. Suitable site is selected on the basis of topography. तो topography means study of land. तो लैंड का स्टडी करके हम लोग सूटेबल साइट सिलेक्ट कर सकते हैं। Soil type and water supply, तो वहाँ पे सॉइल कैसी है और वाटर सप्लाई सबसे मेन चीज़ है पानी, तो वाटर सप्लाई वहाँ पे अच्छे से है या नहीं, तो ये सब हमको क्या करना है, जब हम लोग साइट सिलेक्ट करते हैं तो ये सब देखना है। Site is also selected by considering the other factor such as availability of labour, transport facility, market, raw material and finance available etcetera. तो साइट सिलेक्ट कर, सिलेक्ट करते वक्त हम लोग और क्या-क्या कंसिडर करते हैं, अदर फैक्टर्स कौन से कौन से होते हैं, वहाँ पे लेबर अवेलेबल है या नहीं, ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी अच्छे से अवेलेबल है या नहीं, रास्ते अच्छे हैं या नहीं, क्योंकि जब हम लोग फ़िश कैच करते हैं लैंडिंग सेंटर पे तो वहाँ से हमको कहाँ पे फ़िश भेजनी पड़ती है, जल्दी से जल्दी हमको मार्केट में भेजनी पड़ती है। तो ऐसे इस, इसके लिए क्या ज़रूरी है? ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी वहाँ पे होना ज़रूरी है। तो ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी वहाँ पे अच्छे से है या नहीं, मार्केट कितना दूर है, फिर मार्केट की दूरी के हिसाब से हमको ट्रांसपोर्ट कैसा लगेगा वो सब देखना पड़ेगा। उसके बाद raw material and finance available etcetera. Raw material means seeds वगैरह, फिश सीड, तो ये सब अवेलेबल कहाँ से होगा। और फाइनेंस उसके लिए क्या लगेगा, फाइनेंस लगेगा, फाइनेंस अवेलेबिलिटी एसेट्रा। तो ये सब अदर फैक्टर्स है। जब हम लोग एक, हम लोग fish culture करना चाहते हैं तब हमें ये सब फैक्टर को ध्यान में रखते हुए fish culture करना होता है। उसके बाद है सुटेबल फिश। अब सुटेबल फिश हमको कौन सी फिश का कल्चर करना है तो देखते हैं सुटेबल फिश कैसी होनी चाहिए। A suitable variety of fish is selected on the basis of important criteria such as, तो कुछ important criteria दिया है जिसके जिस पर हम लोग आ, सोच सकते हैं कि फिश कैसी होनी चाहिए। Fish should should have a rapid growth potential. ऐसी फिशेस होनी चाहिए जो जल्दी से ग्रोथ ग्रो हो, मीन्स जैसे कतला हो गई, सबसे फास्ट ग्रोइंग है कतला, तो कतला फिश है इंडियन मेजर कार्प्स में। उसके बाद लेबियो रोहिता है, सिरिनस मृगला है, तो ये जो सारी इंडियन मेजर कार्प्स है, तो ये जो फिशेस है रैपिडली ग्रो करती है। तो हमको ऐसी फिश सिलेक्ट करना है जो कि जल्दी से जल्दी ग्रो करे। It should be able to utilize natural food of the pond efficiently and accept artificial food. तो ऐसी फिशेस हमको चूज़ करना है जो कि पॉन्ड में जो नेचुरल फूड प्रेजेंट है उनके ऊपर डिपेंड हो और आर्टिफिशियल फूड भी अगर बीच बीच में देते हैं तो वो भी एक्सेप्ट करे। It should have a small head, high body and thick back. तो उसकी, उसका शेप कैसा होना चाहिए फिश का? हेड स्मॉल होना चाहिए, उसके बाद बॉडी हाई बॉडी बड़ी होनी चाहिए, थिक बैक, बैक थिक होना चाहिए अच्छे से। इस तरीके की फिश हमको कल्चर करनी है। It should be hardy and resistance to diseases. तो हार्डी फिश होनी चाहिए मीन्स मतलब नाजुक नहीं होनी चाहिए, कहाँ पे भी एडजस्ट कर पाए ऐसी फिश होनी चाहिए और डिजीज़ को रेजिस्टेंस करना चाहिए उसने, ऐसी फिश होनी चाहिए। It must be a prolific breeder and should able to breed in captivity. तो अच्छा ब्रीड अच्छे से करती हो ऐसी फिश हो और कैपिटिविटी में भी ब्रीड करती हो, ऐसी फिश हमको सिलेक्ट करनी है। It should have less bone, flesh should be tasteful with high nutritive value. तो कैसी होनी चाहिए? लेस बोन, बोन्स भी बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा बोनी फिश नहीं होनी चाहिए। फ्लेश जो है उसका टेस्टी होना चाहिए, With high nutritive value, और उनमें न्यूट्रिटिव वैल्यू भी होनी चाहिए। तो हम लोग ये कल्चर क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हम उसे मार्केट में बेच सके। और मार्केट में क्यों बेचते हैं? क्योंकि जो लोग हैं वो कंज्यूम करते हैं फिशेस, तो इसीलिए उनके हिसाब से कि टेस्टी होनी चाहिए फ़िश, बोन्स कम होनी चाहिए, तो ऐसी फ़िश हमको कल्चर करनी है, ठीक है। It should be herbivorous in feeding habit, feeding habit में वो हर्बीवरस होनी चाहिए। Fish should not compete with each other for food and space. Fish दूसरी, दूसरी जो फिशेस है उनके साथ उसने कम्पीट नहीं करना चाहिए फॉर फूड एंड स्पेस। तो हमने इसके पहले पढ़ा है कि हर्बीवरस, कार्निवरस और ओमनीवरस फिशेस होती है, ठीक है। तो वो क्या करती है, जैसे अगर हमने दो स्पीशीज़ अगर कल्टीवेट कर रहे हैं, दोनों कार्निवरस है, तो वो उनमें क्या होगा, कंपटीशन होगा फॉर फूड, तो ऐसी फिशेस हमको सिलेक्ट नहीं करनी है। On the basis of above criteria, indigenous fishes belonging to carp group are selected for fish culture. तो ये जो ऊपर हमने क्राइटेरिया पढ़ा तो उसमें इंडिजीनियस फिशेस जो होती है, ठीक है, इंडियन मेजर कार्प जो कार्प ग्रुप से बिलोंग करती है। कार्प किसे कहते हैं हम लोग? ऐसी फिशेस जो बहुत जल्दी ग्रो करती है, इजी टू मेंटेन होती है, ऐसी फिशेस को हम कार्प कहते हैं। तो ऐसी फिशेस हम लोग कल्चर के लिए सिलेक्ट करते हैं। The most important fishes are Catla catla, Labeo rohita, Cirrhina mrigala, Labeo kalbasu, Labeo fimbriata and Labeo bata. तो ये जो फिश है, ये कॉमन फिशेस है जो मतलब बहुत ज़्यादा लोग कल्चर करते हैं। तो ये कॉमन नेम आपको हमेशा याद रखने हैं क्योंकि इन फिशेस के जो नाम है वो हमेशा हमको अब हमारे टॉपिक में आते रहेंगे। तो कौन सी कौन सी है? कतला सबसे इम्पॉर्टेंट फिश है, इंडियन मेजर कार्प, जिसमें सबसे ज़्यादा ग्रो करती है, मतलब बहुत जल्दी ग्रो करती है। Catla catla, Labeo rohita, Cirrhina mrigala, Labeo kalbasu, Labeo fimbriata and Labeo bata. तो ये सब फिशेस की नेम्स है। These fishes are commonly found in Indus, the Ganga, Brahmaputra and Mahanadi river system. तो कहाँ कहाँ पे पाई जाती है? Indus river system, Ganga, Brahmaputra, Mahanadi river system. तो ये सब जो रिवर्स है इसमें पाई जाती है। Catla and mrigal are also found in Narmada and Godavari rivers. Catla और मृगल नर्मदा एंड गोदावरी में भी पाई जाती है। They are indigenous and suitable for culture, hence are also called as Indian major carp. तो ये जो स्पीशीज़ है वो इंडिया से बिलोंग करती है, इंडिजीनियस स्पीशीज़ है और उन्हें हम लोग सूटेबल है कल्चर के लिए और उन्हें हम लोग क्या कह सकते हैं, इंडियन मेजर कार्प भी कह सकते हैं, जिसको शॉर्ट में हम लोग लिखते हैं capital M capit sorry capital I capital M capital C, Indian major carps. Along with the major carp, some exotic species are also cultured in Indian water. These are, तो इनके साथ जो इंडियन मेजर कार्प्स है, कतला, ले, रोहू, मृगला, तो इनके साथ हम लोग एग्जॉटिक स्पीशीज़ को भी कल्चर करते हैं इंडियन वाटर में। तो वो स्पीशीज़ कौन सी है भी देखते हैं। सिप्रिनस कार्पियो, जिसे हम कॉमन कार्प कहते हैं। तो थर्ड चैप्टर है जिसमें ये हम लोग ने फिशेस के बारे में पढ़ा है, सारी फिशेस के बारे में हम लोग ने पढ़ा है। इंडियन में सॉरी ये एग्जॉटिक कार्प्स है, Cyprinus carpio, common carp, Ctenopharyngodon idella, D O N है वो, ठीक है, टीनोफेरेंगोडॉन जिसे हम ग्रास कार्प कहते हैं, Hypophthalmichthys molitrix silver carp, Osphronimus gourami gourami, tilapia mossambica tilapia. तो ये जो फिशेस है ये कौन सी है, एग्जॉटिक कार्प्स है। Scope and importance of fish culture, ठीक है, अभी हम लोग पढ़ रहे हैं scope and importance of fish culture. अभी हमने क्या पढ़ा इसके पहले, general principle of fish culture. अभी हम पढ़ रहे हैं scope and importance of fish culture. In India fishing is a major industry employing over 14 million people in different sector. तो फिशरी के वजह से कितने लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिला है, देखो 14 मिलियन पीपल्स, और अलग-अलग सेक्टर में, फिशरी सेक्टर में उनको एम्प्लॉयमेंट मिला है। Fish production has increase more than 10 times since its independence in 1947। तो 1947 में जब इंडिपेंडेंस मिला तब से 10 टाइम्स ज़्यादा फिशरी प्रोडक्शन बढ़ गया है। In twenty ten combine sustainable catch fishing potential that is from marine and fresh water is over 4 million metric tons. तो टू, टू थाउजेंड टेन की बात है यहाँ पे। तो फिशिंग पोटेंशियल कितना था, मराइन और फ्रेश वाटर से 4 मिलियन मैट्रिक टन का प्रोडक्शन होता था। In addition to this India's water and natural resources offer a tenfold grow growth potential in aquaculture. और इसके अलावा इन इंडियन वाटर्स और नेचुरल रिसोर्स से भी उनको ज़्यादा टेन फोल्ड्स ज़्यादा ग्रोथ मिलता है। India is a major supplier of fish in world. तो इंडिया पूरे वर्ल्ड में सबसे बड़ा सप्लाई करता है। In 2006 country exported over 6 lakh metric tons of fish to near about 90 countries and earn 1.8 billion. तो 2006 में क्या कंट्री ने कहा था, सिक्स लाख मैट्रिक टन्स तक के फिश एक्सपोर्ट किए हैं About 90 countries to 90 countries में हमारी जो फिशेस है वो एक्सपोर्ट होती है और उससे अर्निंग कितना होता है? 1.8 billion. Shrimps are one of the major variety exported. तो फिश के अलावा जो श्रिम्प्स होते हैं वो भी एक मेजर वैरायटी है जो कि इंडिया से एक्सपोर्ट की जाती है। Giant tiger prawn, Indian white prawns are culture dominantly in India. तो इसके साथ साथ हम लोग जायंट टाइगर प्रॉन्स और इंडियन वाइट प्रॉन्स को भी कल्चर करते हैं। Shrimp production from aquaculture is about one lakh twenty thousand ton tons. तो श्रिम्प, श्रिम्प प्रोडक्शन कितना है एक्वाकल्चर से? About one lakh twenty thousand tons. Sixty percent of culture farm shrimps are exported to different countries. तो जितने, जितना कल्चर किया जाता है उसमें से सिक्सटी परसेंट जो श्रिम्प्स है वो अलग-अलग कंट्री में ट्रांस, एक्सपोर्ट किए जाते हैं। India in 2008 was the sixth largest producer of marine and fresh water capture fishery and the second largest country in the world in aquaculture. तो इंडिया 2008 में सिक्स्थ लार्जेस्ट प्रोडक्ट, प्रोड्यूसर थी in marine and fresh water capture fishery और the second largest country in the world in aquaculture. Aquaculture करने वाली ये एक सेकेंड लार्जेस्ट कंट्री है। Fish is consumed as a food and it is the easiest and fastest way to overcome malnutrition and food security. तो फिश में बहुत सारी न्यूट्रिटिव वैल्यूज़ है जिसके वजह से ये, अ, ये जो फूड है ऑल ओवर पसंद किया जाता है। Fish is consume as a food and it is easiest and fastest way to overcome malnutrition. तो माल न्यूट्रिशन ओवरकम करने के लिए फिश को ईजीएस्ट और फास्टेस्ट, अ, वे बताई गई है। Despite of rapid growth in total fish production, a fish farmer, farmer average annual production in India is only 2 tons per person. तो रैपिड ग्रोथ होने के बावजूद भी जो टोटल प्रोडक्शन है एक फिश फार्मर का, एवरेज एनुअल प्रोडक्शन है वो कितना है? 2 ton per person. Whereas in Norway it is 172 tons. तो पर पर्सन नॉर्वे का कितना है? 172 tons. In Chile it is 72 tons per person and 6 ton in China. Means India में ये जो है फिश प्रोडक्शन पर पर्सन कम है। There is scope to increase per capita production by increasing productivity by transfer of technology and knowledge of sustainable fishing method. तो ये हम लोग क्या कर सकते हैं, इंक्रीज कर सकते हैं बाय इंक्रीजिंग प्रोडक्टिविटी और ट्रांसफ़र टेक्नोलॉजी एंड नॉलेज। तो फिशरमैन जो है उनको टेक्नोलॉजी का अच्छे से नॉलेज दे, देकर हम लोग क्या कर सकते हैं, ये प्रोडक्टिविटी बढ़ा सकते हैं हमारी इंडिया की।
Fish production in the land water was two lakh eighteen thousand in nineteen fifty. Nineteen fifty में इनलैंड वाटर से जो फिश प्रोडक्शन था वो कितना था? Two lakh eighteen thousand and it was increase up to six point ten million tons in two hundred thirteen. तो टू हंड्रेड थर्टीन में कितना हो गया है? इंक्रीज हो गया six point ten millions. Value of fish export in nineteen sixty was less than one percent in nineteen ninety three. It is increase to three point six percent. Nineteen sixty में जो वैल्यू थी फिश एक्सपोर्ट की वो वन परसेंट ही लेस थी नाइनटीन नाइन्टी थ्री से। तो अब ये कहा तो इंक्रीज हो गई थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट तक की इंक्रीज हो गई है। Between the year 1990 2007, fish production in India has grown at a higher rate than food grain, milk, eggs and other food item. तो 1990 से लेके 2007 तक के फिश प्रोडक्शन इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि जितना फूड ग्रेन का भी नहीं हो रहा है, मिल्क, एग्स का भी नहीं हो रहा है, उतना ज़्यादा प्रोडक्शन फिश का हो रहा है। In India near about 14,000 kilometre square brackish water is available for fish culture. India में ब्रैकिश वाटर fish culture का एरिया कितना है? 14,000 kilometre square, of which only 600 kilometre square is used in 1990। तो 1990 में 14,000 किलोमीटर स्क्वायर से का जो 600 किलोमीटर स्क्वायर हिस्सा है उतना ही यूज़ किया जाता था। Beside this 16,000 square kilometre of fresh water lakes, और उसके अलावा ब्रैकिश वाटर के अलावा 16,000 स्क्वायर किलोमीटर फ्रेश वाटर का एरिया है जिसमें लेक्स, पॉन्ड, स्वैम्प आते हैं। And nearly 64,000 kilometre river and stream are available for aquaculture activity. और रिवर वाटर और स्ट्रीम वाटर कितना है? 64,000 किलोमीटर्स। ठीक है, इतना एरिया अवेलेबल है एक्वाकल्चर करने के लिए, एक्वाकल्चर एक्टिविटी के लिए। ब्रैकिश वाटर में देखो 14,000 किलोमीटर स्क्वायर एरिया है। उसके बाद फ्रेश वाटर जो है लेक, पॉन्ड, स्वैम्प में 16,000 स्क्वायर किलोमीटर है। उसके बाद रिवर और स्ट्रीम का एरिया कितना है? 64,000 किलोमीटर्स का है। तो इतना सारा एरिया हमारे पास अवेलेबल है for the aquaculture activity. Scientific carp farming started in India in 1970 and 1980 and production was 8 to 10 tons per hectare per hour.
तो scientific farm carp farming India में स्टार्ट की गई इन 1970 एंड 1980 और प्रोडक्शन उससे कितना मिला? 8 to 10 tons per hectare per hour. Previously per year होना चाहिए यहाँ पे, तो कितना मिला? 8 to 10 tons per hectare per year. Previously carp culture was started in aquaculture. तो कार्प, कार्प कल्चर स्टार्ट किया था एक्वाकल्चर में। Nowadays in addition to this culture of catfish, murrel and prawn is also started. तो एक्वाकल्चर जब किया जाता था तब सिर्फ कार्प का कल्चर किया जाता था, बट अभी कार्प के साथ मतलब फिश के साथ कैट फिश, उसके बाद मुरेल्स एंड प्रॉन को भी कल्चर किया जाने लगा है। Though country is having 2.36 million hectare of pond and tanks, 1.07 million hectares of bheels, jheels and derelict water. तो हमारे कंट्री में पॉन्ड्स और टैंक्स का जो एरिया है वो कितना बताया गया है? 2.36 मिलियन हेक्टर, और झील्स, बील्स और डेरिलिक्ट वाटर का एरिया 1.07 मिलियन हेक्टर है। In addition to this there are 0.12 million kilometre of canals, और उसके साथ कैनल का एरिया है 0.12 million kilometre, 3.15 million hectare of reservoirs. Reserve किया गया जो पानी होता है जिसे हम रिजर्वायर्स कहते हैं उसका एरिया कितना है? 3.15 मिलियन हेक्टर, और 0.72 million hectare of upland lake. Out of them only less than 10% natural potential is use for culture. और अपलैंड लेक का एरिया है 0.72 मिलियन हेक्टर, जिसमें से इतना एरिया होने के बावजूद भी लेस देन 10% हम लोग ये यूज़ कर रहे हैं for culture. 1.2 million hectares potential brackish water area and 8.5 million hectare salt affected area is available in India for brackish water aquaculture. तो ब्रैकिश वाटर एक्वाकल्चर अगर करना है तो उसके लिए कितना एरिया अवेलेबल है? 1.2 million hectare brackish water and 8.5 million hectare salt affected area available in India for brackish water aquaculture. Out of this only 13% area is used, uh, under cultivation. तो इसमें से भी 13% एरिया ही कल्टीवेशन के अंडर है, मीन्स वहीं पे कल्टीवेशन किया जा रहा है ओनली 13% एरिया में। India offers opportunity for highly productive farmers of shrimp in its brackish water resources.
तो श्रिम्प कल्चर के लिए भी फार्म मीन्स ऑफर किया गया है मीन्स ब्रैकिश वाटर रिसोर्सेस में। Production of fry in private and public hatcheries was 6321 million fry in year 1985 to 86. <coughs> तो प्रोडक्शन ऑफ फ्राई कितना होता है प्राइवेट और पब्लिक हैचरीज में? 6321 million fry in year 1985 to 86. It was increased up to 18,500 million fry in 2007. 2007 में जो फ्राई की फ्राई की जो संख्या है उसमें कितनी बढ़ोतरी बढ़ोतरी हुई है? 18,500 million fry in 2007, जबकि 6,321 million fry in 1985 to 86. Fresh water spawn 35 fresh water prawn hatcheries is in coastal area producing over 200 million seed per per year. Fresh water prawn hatcheries जो है इन कोस्टल एरिया में, जिसमें 200 मिलियन सीड प्रोड्यूस होती है per year. 237 shrimp hatcheries producing 11.425 billion post larvae per year. तो 237 श्रिम्प हैचरीज है जो कि क्या प्रोड्यूस करती है? 11,425 billion post larvae per year. This meet the seed requirement. इससे क्या होती है? सीड रिक्वायरमेंट फुलफिल होती है of the brackish water shrimp farming sector in the country. Fish water aquaculture activity is prominent in eastern part of the country, particularly in West Bengal, Orissa and Andhra Pradesh. तो फ्रेश वाटर एक्वाकल्चर एक्टिविटी कहाँ पे ज़्यादा पाई जाती है? वेस्ट बंगाल में, ओडिशा में और आंध्र प्रदेश में। Recently states like Punjab, Haryana, Assam, Tripura have also started aquaculture. तो इसके अलावा अभी रिसेंटली में रिसेंटली पंजाब में, हरियाणा में, आसाम और त्रिपुरा में भी एक्वाकल्चर स्टार्ट किया गया है। Brackish water fish culture is practice in Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Orissa and West Bengal. Brackish water fish culture कहाँ पे प्रैक्टिस की जाती है? आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु में, Orissa and West Bengal. Fresh water aquaculture provides opportunity in ornamental fish culture. <clears throat> Fresh water aquaculture से और अपॉर्चुनिटीज़ आ, मतलब आई है, जैसे कि ऑर्नामेंटल fish culture में, sports and game fishery to increase socio economic status of fisherman, जिससे क्या हो रहा है, एक फिशरमैन का सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस बढ़ रहा है। कंट्रोलिंग ऑफ मलेरियल पैरासाइट, तो फिश के फिश की वजह से क्या होता है, फिश जो मॉस्किटोज़ होती है उनके ऊपर फीड करते हैं, उनके लार्वे जो होते हैं उनके ऊपर फीड करते हैं, उसके वजह से मलेरियल पैरासाइट भी कंट्रोल हो रहे हैं। Utilization of medicinal added value of fish by product also help in increasing socio economic and status of fisherman. तो मेडि मेडिसिनल वैल्यू भी है फिशेस में, ऑयल वगैरह तैयार किए जाते हैं, फिश बाय प्रोडक्ट्स जो होते हैं जैसे ऑयल और बहुत कुछ बनाया जाता है, जिससे क्या हो रही है, फिशरमैन का स्टेटस बढ़ रहा है, सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस फिशरमैन का बढ़ रहा है। तो ये है scope and importance of fishery. इसके बाद जो है fish culture practice in India, जो नेक्स्ट टॉपिक है वो हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में पढ़ेंगे। Thank you students.